कि सीव से अगस्त्या तक दुनिया में खुद की हकीकत से चा गया तू कितना संजिदा कलाकार था कुद्रत का आखरी फैसला भी इतनी आसानी से निभा गया तू कितना संजिदा कलाकार था कुद्रत का आखरी फैसला भी इतनी आसानी से निभा गया तू और सिदहर्ट के दिलों में जिन्दा है तू धड़कन बनकर ये कौन कह रहा है कि दुनिया छोड़ कर चला गया तू इतने बैंकर दिवाने थे कि हर ट्रेंड हर सब कुछ सलाय करते थे तो उसी पर लिखा है कि बिग बोस में मा के लिए तेरा प्यार देखा था कि बिग बोस में मा के लिए तेरा प्यार देखा था महबत देखी थी तेरी दोस्ती के आगे सब कुछ बेशर पिबिक बोस में मा के लिए तेरा प्यार देखा था महुबबत देखी थी तेरी दोस्ती के आगे सब कुछ बेशर बाई तु एक बार लोट आना हम फिर से ट्रेंड करें सिदनाज फोरेवर अगला सेर है की भूक देखी है तिरस्कार देखा है भूक देखी है तिरस्कार देखा है गरीबी से जूजता मेरा परिवार देखा है की भूक देखी है तिरस्कार देखा है गरीबी से जूजता मेरा परिवार देखा है लिबास के हिसाब से बदलने वाला रब ना दिखा कभी लिबास के हिसाब से बदलने वाला रब ना दिखा कभी पर कभी ना बदलने वाला मा का प्यार देखा है पर कभी ना बदलने वाला मा का प्यार देखा है अंजाम तक साथ रहना तुम मेरे अभी तो तुमने सिरफ मेरा आगाज देखा है आगली पंक्तिया मेरी एक पोएम से हैं कि कभी गरीब की बस्ती में आना साहिब कि कभी गरीब की बस्ती में आना साहिब सड़के कच्ची पाउं मजबूत मिलेंगे सड़के कच्ची पाउं मजबूत मिलेंगे हाथ काले कठोर सही पर दिल के साथ मिलेंगे कि कभी गरीब की बस्ती में आना साहिब सड़के कच्ची पाउं मजबूत मिलेंगे हाथ काले कठोर पर दिल के साफ मिलेंगे तुम्हें कच्चे घरों की टपकती छतों में आखों में तूफान मिलेंगे तुम्हें कच्चे घरों की टपकती छतों में आँखों में तू फान मिलेंगे तुम आते वक्त बेशक ना कहना उनसे कुछ वो तुम्हें नम आँखों से गले मिलेंगे अगली कुछ शेर प्यार मोबद पे ट्राई किया है तो एक दोस्त जिसे अभी कि तू बस वो तैना कि तू एक मेरा खास दोस्त है तो उसी पर एक कि दोस्त जिसे तू दोस्त कहता है वही प्यार है क्या कि दोस्त जिसे तू दोस्त कहता है वही प्यार है क्या चाहत सोदा बराबरी का हो महुबद कोई व्यापार है क्या सोदा बराबरी कहो महबत कोई व्यापार है क्या और भाई वो उठते ही तुझे उठाए तू उसके गर का अकबार है क्या कि वो पूछ रहे हैं मुझसे कि वो पूछ रहे हैं मुझसे कि ये मेरी आखें तेरी गली में किसे टटोलती है कि वो पूछ रहे हैं मुझे कि ये मेरी आखें तेरी गली में किसे टटोलती हैं बता दूं क्या तू वही सक्स है जो मेरे घर के सामने परदा खोलती है और ना समझ है जो ना समझे वरना महबत तो बेजुबानों के भी बोलती है अगला सेर है कि एक मुद्दत से बंद पड़ा था मकान मेरा एक मुद्दत से बंद पड़ा था मकान मेरा ये कोन आया खिड़कियों से अंदर किसने दरवाजे खोले कि एक मुद्दत से बंद पड़ा था मकान मेरा ये कोन आया खिडकियों से अंदर किसने दर्वाजे खोले अभी तक सलामत हूँ मैं लगता है फिर उसने मेरे नाम से रोजे खोले अगला सेर है कि कलम बीरूठी है आज मुझसे अगला सेर है कि कलम बीरूठी है आज मुझसे डाइरी के पन्नों ने भी मुझ बनाया है लगता है इन कमबक्त हाथों ने तेरे बारे में लिखने की बजाए शिरब तेरा चैरा बनाया है आखरी दोसेर उससे आखरी मुलाकात पे हैं कि तेरे मेरे दर्मिया जो ये खामोसी थी कि तेरे मेरे दर्मिया जो ये खामोसी थी तेरे ना कहने पर तूटी थी कि तेरे मेरे दर्मिया जो ये खामोशी थी तेरे ना कहने पर तूटी थी मेरे हाथों के जखमों को छोड़ तू ये बता तेरे हाथ में किसके नाम के इंगूठी थी उसने जाते वक्त कहा था इसक अधूरा है अधूरा सही हर बात मुकम्मल नहीं होती अरे छोड़ो यारो अधूरी बाते सिर्फ दर्द देती हैं इनसे साइरी मुकम्मल नहीं होती हर बार मैं शुरुआत करता हूँ इस बार बगजचिंग के बारे में एक लास्ट शेर लिकर अपना अंतकर कि वो कहते हैं कि तू देश बक्ती की बाते करता है कभी वक्त आने पर देश के लिए अपना खून बहाएगा मैं कहता हूँ जंग को मेरी नजर से तो देखो हर सहीद के दिल में आने वाले सहीद के रूप में मेरा चहरा नजर आएगा और खून की बात करते हो खून की बात करते हो काट कर देख लो कत्रे कत्रे में बगत सिंग नजर आएगा